तो दोस्तों टाटा नेक्सॉन ने लॉन्च होने से पहले इंडियन मार्केट में काफी ज्यादा भोकाल मचा दिया है और ये ना इंडियन मार्केट में एक ऐसी एकमात्र गाड़ी है जो कि मारुति सुजुकी ब्रेजा को कांटे की टक्कर देती है। और अब दोस्तों टाटा नेक्सॉन का नया जनरेशन मॉडल इंडियन मार्केट में बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाला है। और आज की वीडियो में ना मैं आपके साथ बात करने जा रहा हूँ कुछ ऐसी पांच बातें जो कि दोस्तों आपका टाटा नेक्सॉन नए जनरेशन के लॉन्च होने से पहले आपको ये बातें जानना बहुत जरूरी है। तो गाइस अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को प्लीज लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल My Gaadi Garage को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलिए दोस्तों पहले बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट के बारे में जो कि होने वाला है इस गाड़ी की नई लुक्स को। तो यहाँ पर दोस्तों भी काफी टाइम से टाटा मोटर्स इस गाड़ी को इंडियन रोड के ऊपर टेस्ट करा है। तो यहाँ पर इस गाड़ी की लुक्स है ना गाइस वो काफी हद तक यहाँ पर रिवील हो चुकी है। और दोस्तों दिखने में यही लग रहा है कि इस गाड़ी के लुक्स इंस्पायर होने वाले है टाटा कर्व से। और टाटा कर्व का कंसेप्ट अभी कुछ समय पहले टाटा नेक्सॉन ने रिवील किया था। तो यहाँ पर गाइस अगर बात करें गाड़ी की फ्रंट लुक के बारे में तो यहाँ पर गाइस हमें कुछ इस शेप में इस गाड़ी की डीआरएल लाइट्स देखने को मिलेगी। और यहाँ पर दोस्तों काफी बढ़िया लुक इस गाड़ी की फ्रंट से इस बार आ रही है। और यहाँ पर गाइस अगर हम थोड़ा सा नीचे अगर देखें तो यहाँ पर आपको वर्टिकल पोजीशन में इस गाड़ी की हेडलाइट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। और जो गाड़ी का फ्रंट लुक है वो काफी इस बार नेक्स्ट लेवल होने वाला है। बाकी अगर बात करें इस गाड़ी के रेंडर्स के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों कुछ इस तरह के रेंडर्स इस गाड़ी के निकल के आए हैं जो भी दोस्तों इंटरनेट पर काफी सारे आर्टिस्ट हैं उन्होंने जनरेट किए हैं। बाकी दोस्तों आपको इस गाड़ी का फ्रंट लुक कैसा लग रहा है तो ये आपको मैं प्लीज comment करके शेयर करना। और बात करते हैं गाड़ी की साइड प्रोफाइल के बारे में तो यहाँ पर इस गाड़ी की साइड प्रोफाइल में ना कोई भी हमें नया चेंज देखने को नहीं मिलेगा। बट हाँ दोस्तों अब जो इस गाड़ी के स्पाइड शॉट्स आए हैं ना तो वहां पर जो अलॉय व्हील दिख रहे हैं ना तो यहाँ पर टर्बाइन शेप में आपको इस गाड़ी के अलॉयज देखने को मिलने वाले हैं, जिनका यार लुक काफी नेक्स्ट लेवल है। और बात करते हैं गाड़ी की रेयर लुक के बारे में तो दोस्तों अभी इस गाड़ी की रेयर लुक थोड़ा बहुत रिवील हो चुके हैं। तो यहाँ पर दोस्तों नाइट में इस गाड़ी के थोड़े बहुत स्पाई शॉट्स हमारे पास आए हैं। तो यहाँ पर गाइस आप क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको ना कनेक्टिंग टेल लाइट इस गाड़ी की देखने को मिल जाती है। बाकी जो new generation Tata Nexon launch होने वाले है ना उसका लुक इस बार काफी प्रीमियम होने वाले है। बाकी जो गाड़ी की ओवरऑल लुक है ना उसको देखकर ना इस बार हर कोई दीवाना हो जाएगा। और दोस्तों इन स्पाई शॉट को देख के मुझे यह लग रहा कि भाई इस बार ना लुक्स के मामले में मारुति सुजुकी ब्रेजा को भी ना टाटा मोटर्स पीछे कर देगा। बाकी आपके इस बारे में क्या राय है ना तो ये आप हमें प्लीज comment करके शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों ये तो हो गई इस गाड़ी की लुक्स। तो चलिए अब बात करते हैं ऑल न्यू टाटा नेक्सॉन के इंटीरियर्स के बारे में। तो यहाँ पर गाइस आपको इस बार ना ब्रांड न्यू इंटीरियर्स इस गाड़ी के इस बार देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर पहले शुरुआत करते हैं स्टीयरिंग व्हील से। तो यहाँ पर इस बार आपको ना टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला। बाकी यहाँ पर आपको ना full colour LCD instrumental cluster इस गाड़ी का देखने को मिलेगा, जिसका यूआई काफी गजब है। और गाइस आपको ये यूआई कैसे लग रहा है ना तो भाई ये आप हमें प्लीज comment करके शेयर कीजिएगा। बाकी यहाँ पर आपको काफी बड़ा इंफोटेनमेंट सिस्टम इस गाड़ी के अंदर देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको काफी सारे फीचर यहाँ पर देखने को मिलेंगे, लाइक 360 डिग्री कैमरा।
और ऐसे दोस्तों काफी सारे फीचर मिलेंगे जिसकी हम बात करेंगे पॉइंट नंबर थर्ड में। तो चलिए भाई बात करते हैं पॉइंट नंबर थर्ड के बारे में। तो पॉइंट नंबर थर्ड है इस गाड़ी के फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों काफी सारे फीचर्स हमें इस गाड़ी के अंदर देखने को मिलेंगे। तो जो पहला फीचर है ना वो है एडेस, और इसके अलावा यहाँ पर आपको two spoke steering wheel, 360 degree camera, ventilated front seat, larger touch screen और ऐसे काफी सारे एडवांस फीचर आपको इस गाड़ी के अंदर देखने को मिल जाएंगे। बाकी जो इस गाड़ी के ओवरऑल इंटीरियर होंगे ना वो काफी प्रीमियम इस बार होने वाली है। और यहाँ पर बात करते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में जो कि होने वाला है इस गाड़ी के प्राइस के रिगार्डिंग। तो गाइस अभी सुनने में यह आ रहा है कि जो इस गाड़ी का स्टार्टिंग वेरिएंट का प्राइस रहेगा ना वो रहेगा 7.9 लाख के आसपास, और ये जो गाड़ी है ना वो 18 लाख के आसपास जाने वाले वो भी Ex-showroom Price. और जो टॉप वेरिएंट होएगा ना उसके अंदर में काफी सारे फीचर यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर दोस्तों ये जो गाड़ी है ना इंडियन मार्केट में फाइव स्टार होने वाली है, और इसी के साथ साथ ये गाड़ी अब पहले से काफी ज्यादा इस बार प्रीमियम हो जाएगी in terms of looks and feature. तो चलिए भाई बात करते हैं लास्ट पॉइंट के बारे में, तो वो होने वाला है इस गाड़ी की लॉन्च डेट के रिगार्डिंग। तो यहाँ पर दोस्तों भी सुनने में यह आया कि ये जो गाड़ी है ना वो अगले तीन महीने के भीतर इंडियन मार्केट में लॉन्च हो सकती है। और गाइस गाड़ी वार्ड की एक रिपोर्ट के अनुसार ये गाड़ी ना अक्टूबर या नवंबर के आसपास इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएगी, क्योंकि दोस्तों काफी समय से टाटा मोटर्स इस गाड़ी को टेस्ट कर रहा है, तो उम्मीद तो यही है कि ये गाड़ी इस साल लॉन्च हो जाए। बाकी दोस्तों जनवरी या फरवरी के आसपास तो डेफिनेटली ये वाली गाड़ी इंडियन मार्केट में आ जाएगी। तो गाइस आप ऐसे कौन कौन इस गाड़ी के लॉन्च होने का बेसब्री से वेट करें तो ये आप हमें प्लीज comment करके शेयर कीजिएगा। और गाइस आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी तो ये आप हमें comment सेक्शन में जरूर बताएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।